नमस्कार मैं पंदस दुबे और आप देख रहे हैं सागल तैंस निए नमस्कार बहुत बड़ी ब्रिकिन लू जा रही है दमो से जीहां दमो अब अपरादों का शहर बनता जा रहा है मद्द प्रदेश में अपरादों का हब बनता जा रहा है दमो दमो में बीटे कुछ दिनों से लगातार अपराद की घटना बल रही है इसी कड़ी में कल बीच सहर पर मुकमार पर दो पक्चों में जम कर मार्पिट हुई जिसमें मार्पिट का लाइब वीडियो बाइरल हुआ है जिने में बिगर चुकी कानून बवस्ता दमो जिले की कानून बवस्ता पूरी तरह से लगा चुकी है एक ही दिन में चार बड़ी घटना उने जिले की कानून बवस्ता की पूल कोल कर रख दी है बदवार सुबह से लेकर देर रहा तक चार बड़ी घटना सामने आई है सुबह पथरिया थाना चेतर में एक 22 सवार को गोली मार कर कार सवार फ़रार हो गए थे वहीं दूसरे मामले में मरिया दो थाना चेतर में एक मुख गधर घिस्टी बादत महिला से एक यह वक्त में बलातकार किया जिस महिला से बलातकार किया उसे दिखाई भी नहीं देता था लेकन हैवान यह वक्त घटना के बाद फरार हो गया वही साम के समझ देहाद ठाणा के वांसनी गाओं में दो पक्षो में फोनी शंगर्ज में आठ लोग गाल हो गए थे मामला यही सांध ने हुआ इतना ही नहीं और रात होते होते कोत वाली ठाणा छेतर में किल्ला इनाका समीर दो पक्षो में जम कर मार बीट भी बीच सबक पर हुई गुन्डागरदी का लोगों ने बीडियो बना कर वाइरल किया दरसल किल्ला इनाका पर नाट समझा के दो पक्षों में किसी बात को लेकर मुकमार पर एक दूसरे पर लाटियों से खुले आम हमला किया गया एक दुकांदार ने बीच बचा और तुकिया लेकिन उस पर ही आरोपी हावी हो गए और घटना की जानकारी पर और सी एस पी अभिशेक तवारी मौके पर स्टाप के साथ पहुँचे और आरोपीों को हिरासत में लिया इस पारे में जो भी कारवाई होगी वह जरूर गेजिए इस विशाए पर कुल मिलाकर जिले में कानून विवस्ता पूरी तरह से धरासाई हो गई है ऐसा नहीं है कि एस पी का पद्रिक्त हो लेकिन फुलिस कप्तान कमांड करने में सफन नहीं हो पा रहे हैं यही कारण है कि अपरादियों के होसले बुलंद है अब देखने वाली वायत है कि आकर कब तक अपरादों पर बिराम लग पाता है ये थी दमों से हमारे संबाद दाता राजन असाटी की एक्सक्लूसिव रिपोर्ट अन्य और खबरों के लिए देखते रहे है सागर टाइ अन्सनुच